आपको लेकर चलते हैं सचिवालय कर्मचारी संघ शपथ ग्रहण समारोह। अध्यक्ष बुद्धि प्रकाश शर्मा सहित कार्यकारिणी की सदस्यों का शपथ ग्रहण समारोह और मुख्य सचिव सुधांश पंत भी समारोह में मौजूद हैं। मुख्यमंत्री bhajan lal sharma दिला रहे सतहत्तर सदस्यों की कार्यकारिणी को शपथ। महात्मा गांधी की प्रतिमा पर अर्पित की पुष्पांजलि। एक एक से वो मिलते हुए, एक एक से मुलाकात कर उनको माला पहनाते हुए। और तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं सचिवालय कर्मचारी संघ की शपथ ग्रहण समारोह की, जहां अध्यक्ष बुद्धि प्रकाश सहित कार्यकारिणी के सदस्यों का शपथ ग्रहण समारोह, सभी को शपथ दिलाते हुए मुख्यमंत्री bhajan lal sharma. इस दौरान उनके अलावा सुधांश पंत भी मौजूद हैं। सतहत्तर सदस्य हैं इस कार्यकारिणी के अंदर। सभी से व्यक्तिगत मिलते हुए मुख्यमंत्री bhajan lal sharma बातचीत करते हुए, उनसे जानकारी लेते हुए और साथ में माला पहनाकर उनको अप्रिशिएट करते हुए। ये तस्वीरें हैं सचिवालय से, जहां महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पहले पुष्पांजलि अर्पित की गई, उसके बाद मुख्यमंत्री bhajan lal sharma इस कार्यक्रम का हिस्सा बने और जो अध्यक्ष हैं बुद्धि प्रकाश शर्मा, उनके साथ कार्यकारिणी के सदस्यों को शपथ दिलाई गई। तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, देखिए जरा, ये उस वक्त की तस्वीर है जब मुख्यमंत्री पहुंचे थे महात्मा गांधी की प्रतिमा पर, उन्होंने पुष्प अर्पित किए, उनको नमन किया और उसके बाद इस कार्यक्रम का हिस्सा बने। मेरे सहयोगी डॉक्टर ऋतुराज जुड़ गए हैं। डॉक्टर ऋतुराज, कार्यक्रम के बारे में जरा बताइए, और अभी जो मुख्यमंत्री सभी को माला पहना रहे, क्या यही वो कार्यकारिणी के सदस्य हैं सतहत्तर जिनको शपथ दिलाई गई?
देखिए विजेंद्र, सतहत्तर सदस्य ये कार्यकारिणी के सदस्य हैं और एक ये जंबो कार्यकारिणी हम इसे कह सकते हैं। और एक एक को मुख्यमंत्री बड़े धैर्य के साथ माला पहना रहे हैं और अभिवादन किया जा रहा है मुख्यमंत्री द्वारा और शुभकामनाएं दी जा रही हैं। और यही नहीं, रुक के कुछ क्षण बाद भी मुख्यमंत्री कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि तस्वीरों में अभी भी एक एक जो पदाधिकारी हैं कार्यकारिणी के, वहाँ बातचीत लगातार मुख्यमंत्री कर रहे हैं, जिससे कि संवाद बना रहे हैं, एक तारतम्य बना रहे हैं और एक कड़ी साबित हो कि संबंधों की, जो सचिवालय कर्मचारी एक परिवार के रूप में देखते हैं मुख्यमंत्री। और मुख्यमंत्री जो जितने भी होते हैं कि वो अपने आप को एक संरक्षक मानते हैं परिवार का। उसी हिसाब से जब भी कोई सचिवालय का कार्यक्रम होता है उसमें वो समय निकालते हैं और अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। तो एक बड़ा खुशी का विषय, एक बहुत बड़ा अवसर कर्मचारियों के लिए भी। और अभी जैसे हमने सुना कि बुद्धि प्रकाश शर्मा जो नवनिर्वाचित अध्यक्ष हैं, इन्होंने कई तरह की मांगे यहाँ पर रखी है। चौवन सौ ग्रेड पे की मांग है और जो A S P S cadre है उसका पृथक्करण की यहाँ पर मांग है। काफी समय से इस इस मुद्दे पर चुनाव लड़े जा रहे हैं, करीब करीब डेढ़ डेढ़ दो साल हो गए इसी मुद्दे को जिंदा रखा। और इस यह मुद्दा, यह जो पूरा प्रस्ताव है वो सी एम ओ में आ, है विचाराधीन और उस पर आ, साइन होने की देर है। इसी तरीके से और भी कई मुद्दे हैं आ, जो बुद्धि प्रकाश शर्मा ने मुख्यमंत्री के सामने रखे हैं। अब देखना यह है कि मुख्य सचिव और मुख्यमंत्री जब अपने संबोधन देंगे तो इन मुद्दों को कैसे लेंगे और किस तरह से यहाँ पर समस्या समाधान की बात कही जाएगी। एक मुद्दा चार महिला कर्मचारियों को लेकर भी था और ये देखना होगा कि छाया पद सृजित होते हैं या नहीं होते हैं। और एक जो आ, काफी समय से चला आ रहा मुद्दा है कि पदोन्नति के लिए दो वर्ष के अनुभव में शिथिलता जो थी वो लागू नहीं हो पाई, तो उसका जल्द ही नोटिफिकेशन जारी करना। तो आ, समझ आ, हम समझते हैं कि इन मुद्दों पर जरूर अपनी राय यहाँ पर सामने आएगी मुख्यमंत्री की। आ, कम से कम जो आ, पहले से ही विचाराधीन हो चुके हैं मुद्दे, उन पर स्पष्ट रूप से यहाँ पर मुख्यमंत्री या मुख्य सचिव कुछ कह पाएंगे। और हम देख सकते हैं कि कार्यकारिणी के एक एक पदाधिकारी अपने आप को गौरवान्वित यहाँ पर महसूस कर रहे हैं। मुख्यमंत्री के हाथों माला पहनने के बाद और उनसे बातचीत के बाद और उनकी शुभकामनाओं के बाद, तो एक अपने आप में बड़ा व्यापक कार्यक्रम हो जाता है, एक भव्य कार्यक्रम हो जाता है। और यह बता देना चाहूंगा दर्शकों को कि जो सचिवालय कर्मचारी संघ का ये जो कार्यक्रम होता है, ये केवल लिपिक वर्ग के जो कर्मचारी हैं उसी का ही प्रतिनिधित्व नहीं करता, परंतु जो सचिवालय में काम करने वाले जितने भी कर्मचारी हैं या गजेटेड अधिकारी हैं उनका प्रतिनिधित्व करता है, या पी एफ पी एस भी इसी कार्यकारिणी के तहत इसमें समारोह में उपस्थिति दर्ज कराते हैं और सहायक कर्मचारी भी इस उपस्थित इसमें उपस्थिति दर्ज कराते हैं। तो एक बड़ा कार्यक्रम ये माना जाता है सचिवालय परिवार के हिसाब से, और सचिवालय कर्मचारी संघ इसीलिए अपने इस कार्यक्रम को काफी भव्य बनाने, जैसा कि हम ये देख सकते हैं कि विशाल पांडाल यहाँ पर लगाया गया है और यदि बारिश आ जाए तो वाटरप्रूफ टेंट है और वाटरप्रूफ टेंट ये पूरा कवर किया गया है। और अब मुख्यमंत्री जो एक एक का जो माला पहनाई गई उसके बाद मुख्यमंत्री अपने मंच पर वापस बैठे और अब शपथ दिलाने का कार्यक्रम।
बिल्कुल ऋतुराज, जरा बताइए मुख्यमंत्री का संबोधन भी क्या यहाँ होगा?
डॉक्टर ऋतुराज, क्या मुख्यमंत्री संबोधित भी करेंगे और अभी इस कार्यक्रम की रूपरेखा आगे की क्या है?
देखिए, अभी शपथ ग्रहण जैसे ही शुरू हो रहा है, अब इसके बाद मुख्य सचिव संबोधित करेंगे, क्योंकि प्रशासनिक मुखिया होते हैं जो मुख्य सचिव होते हैं, तो प्रशासनिक मुखिया के रूप में कर्मचारियों से मुखिया क्या अपेक्षा करते हैं और उसके साथ साथ जो उनकी मांगे हैं कर्मचारियों की, उस पर उनका क्या रुख है, यह बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो पहले मुख्य सचिव संबोधित करेंगे, फिर मुख्यमंत्री उस पर अपना संबोधित करेंगे और अपनी एक टिप्पणी भी देंगे घोषणा के साथ। अभी शपथ ग्रहण शुरू हो चुका है।
ठीक है डॉक्टर ऋतुराज, एक बार शपथ सुन लेते हैं।
राजस्थान सचिवालय कर्मचारी संघ के अपने पद का नाम लीजिए। पद पर मनोनीत किए जाने पर ईश्वर को साक्षी मानकर शपथ लेता हूं कि मैं संघ एवं अपने पद की प्रतिष्ठा व गोपनीयता को पूर्ण रूप से ध्यान में रखकर कर्मचारी कल्याण एवं जनहित में कार्य करूंगा तथा संघ के संविधान के अनुरूप सभी मर्यादाओं का पालन करूंगा एवं अपने कर्तव्यों का दायित्व निभाते हुए राज्य की जनता के प्रति पूर्ण रूप से संवेदनशील रहूंगा। ईश्वर मेरी रक्षा करे। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री महोदय का। हार को जीत की एक दुआ मिल गई, तप्त मौसम में एक हवा मिल गई, आप आए श्रीमान जी यूं लगा जैसे तकलीफ को दवा मिल गई, तकलीफ को दवा मिल गई। अब मैं विनम्र आग्रह करूंगा, दूरगामी सोच एवं बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी एवं अपने लक्ष्यपूर्ण दृष्टिकोण से प्रदेश में ही नहीं बल्कि संपूर्ण देश में अपने एक विशेष पहचान बनाने वाले आज के इस कार्यक्रम के अध्यक्ष के रूप में हमारे समक्ष विराजमान मुख्य सचिव महोदय श्री सुधांश पंत साहब से कि आप अपने आशीर्वचन से सचिवालय परिवार को अनुग्रहित करें।
नमस्कार। आज के इस समारोह के मुख्य अतिथि हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री भजनलाल जी शर्मा साहब, मंच पर विराजमान कार्यकारिणी सचिवालय कर्मचारी संघ के नवनिर्वाचित अध्यक्ष आदरणीय श्री बुद्धि प्रकाश जी शर्मा साहब, यहाँ उपस्थित आदरणीय अनीता भदेल जी, शायद अभी कहीं चली गई, हमारे साथी अधिकारी कार्मिक सचिव आदरणीय हेमंत गेरा जी, हमारे कार्मिक विभाग के संयुक्त सचिव आदरणीय कनिष्ठ जी कटारिया जी, सभी नव नवनिर्वाचित कार्यकारिणी के सम्माननीय सदस्यगण, यहाँ विराजे सभी पूर्व संघों, पूर्व अध्यक्ष और पदाधिकारी विभिन्न संघों के, उपस्थित समस्त पुलिस अधिकारीगण, मीडिया के साथीगण, देवी और सज्जनों, सर्वप्रथम मैं बधाई देना चाहता हूं नवनिर्वाचित अध्यक्ष बुद्धि प्रकाश जी एवं उनकी समस्त टीम को, पूरी कार्यकारिणी को, और शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं कि आपका कार्यकाल बहुत सफल रहे और सचिवालय और यहाँ की कार्यप्रणाली को आप और प्रगति की तरफ ले जाएं। हम सबके लिए सौभाग्य की बात है कि माननीय मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति आज यहाँ हो पाई। झुंझुनू एक बड़े कार्यक्रम में आप पधारे थे, वहाँ से समय पे लौट आए और यहाँ शरीक हो सके हैं। आज इस अवसर पर मैं ये कहना चाहूँगा कि आप सभी सचिवालय में जितने लोग कार्यरत हैं, आप सरकार के रीढ़ के हड्डी का काम करते हैं और जो भी आज निर्णय होते हैं सरकार में, परोपकारी कार्य होते हैं, जन कल्याणकारी कार्य होते हैं, सभी आपके सहयोग और समर्थन से ही हो सकते हैं। पिछले कुछ महीनों में आपने देखा माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व मार्गदर्शन में एक नया वर्क कल्चर कार्य प्रणाली विकसित करने के प्रयास किए जा रहे हैं और वो आप ही के कारण संभव हो पाया है। आपने देखा कि किस तरह से आपके सहयोग से जो पत्रावलियां पहले लंबे समय तक लंबित रहती थी, अब उनमें पाँच से छह गुना समय में कटौती हुई है। पहले औसत तीस घंटे एक फाइल को क्लियर करने में लगते थे, अब वो चार से पाँच घंटे लगते हैं। तो आप ही लोगों के कारण ये संभव हो पाया है। मुख्यमंत्री जी के हमेशा ये प्रयास रहते हैं अच्छा कार्य करने वालों को सम्मानित करें, प्रोत्साहित करें, और कुछ एक ऐसे भी होते हैं जो थोड़ा राज्य हित में, जनहित में कार्य नहीं करते या कोई गलत नीयत से कार्य करते हैं, ऐसे लोगों को भी छांट कर हम प्रोत्साहित ना करें, हतोत्साहित करने के प्रयास करें। इसीलिए जिस भी क्षेत्र में जो भी अभियान चलता है, जो भी बड़ा काम होता है, उसमें लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए अवार्ड, सर्टिफिकेट आदि दिए जाते हैं। और कार्मिक विभाग भी इसी दिशा में काम करते हुए चाहते हैं, सरकार की मंशा है अच्छे कर्मचारियों को हर स्तर पे प्रोत्साहन मिलना चाहिए। डी पी सी की एक बहुत बड़ी मांग रहती है। आपको जानकर प्रसन्नता होगी कि न सिर्फ सचिवालय के लिए बल्कि जितने राजकीय विभाग हैं सभी में कितनी डी पी सी हो गई, कितनी लंबित हैं, इसकी मॉनिटरिंग अब हर दो दो सप्ताह में जो सीनियर अफसर्स की मीटिंग होती है सभी सचिवगण के साथ, उसमें हम इसकी समीक्षा करते हैं और अपने अधिकारियों को प्रेरित करते हैं कि समय पे पदोन्नति सब कर्मचारियों को मिलनी चाहिए। कोई केस लीगल कोर्ट में अटक गया वो अलग बात है, लेकिन बाकी सभी डी पी सीज जितनी जल्दी संभव हो साल में हमें करनी चाहिए, न सिर्फ लास्ट क्वार्टर के लिए हमें प्रतीक्षा करनी चाहिए। तो डी पी सी के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य गत कुछ समय में हुआ है। स्वयं आप लोगों ने बिना किसी सरकारी आदेश के निकाले हुए, बिना कोई सर्कुलर ओ एम के निकाले हुए, आप लोगों ने खुद ही अपने स्वयं के अनुशासन से कार्यालय में समय पे आना प्रारंभ किया है। ये भी एक बहुत अच्छी अच्छी पहल है और पूरे देश में रा, राजस्थान के अधिकारी कर्मचारी जिस तरह से अधिकांश समय पे आके अपने गंभीरता से अपना कार्य निष्पादन समय पे कर रहे हैं, उसकी पूरी देश में एक अलग पहचान बनी है। आपने स्वतः ही बिना किसी आदेश निकाले हुए, पुराने आदेश वही चल रहे हैं, कोई नया आदेश नहीं हुआ, कोई कुछ नहीं हुआ, लेकिन स्वयं अपने प्रयासों से, अपनी अपने अनुशासन से आपने इस चीज में एक बहुत बड़ी सफलता अर्जित की है।
एक बहुत बड़ा ट्रेनिंग का एक माध्यम है मिशन कर्मयोगी, जो भारत सरकार का है, उसका I got platform है। इसमें हमारा प्रयास है, आप सभी सभी विभागों को, सभी अधिकारी कर्मचारियों को कहा गया है इसमें रजिस्टर कर लें। एक बार आप इसमें रजिस्टर करेंगे, आप देखेंगे ट्रेनिंग कोर्सेज का एक खजाना आपके सामने खुल जाता है। सैकड़ों हजारों ऑनलाइन ट्रेनिंग उसमें उपलब्ध हैं। आप अपनी आवश्यकता के अनुरूप जब चाहें ऑनलाइन वो ट्रेनिंग कर सकते हैं। उससे आपकी कार्यकुशलता, दक्षता।